Hi viewers, welcome back. आज मैं शेयर करने जा रही हूँ चाट के लिए तीन तरह की चटनियाँ। इस तरह की चटनियाँ आप चाहे भेलपूरी, सेवपूरी, रगड़ा पेटिस किसी के साथ भी खा सकते हो। तो सबसे पहले देखते हैं Hari Chutney. Hari Chutney बनाने के लिए आधा कप हरा धनिया और आधा कप पुदीना, इन दोनों चीज़ों को मिक्सर जार में ले लेंगे। इसके साथ मसालों में तीन से चार हरी मिर्च डालनी है, एक बड़ा टुकड़ा अदरक का, तीन कलियाँ लहसुन की, हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून सफ़ेद नमक और 1 टीस्पून नींबू का रस। इन सारी चीज़ों को मिक्सी में चला लेंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी डालना है और इस तरह की स्मूथ चटनी बना लेनी है। बस ये चटनी रेडी है, इसे बाउल में निकाल लेंगे। अब नेक्स्ट है लहसुन की लाल चटनी। इसके लिए पाँच सूखी साबुत लाल मिर्च बीज निकालकर उबलते पानी में आधे घंटे के लिए भिगो देना है। ये लाल मिर्च अच्छे से भीग गई है, ये काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। तो अब इसका जो पानी है वो निकाल देंगे। ये पानी यूज़ नहीं करना है और लाल मिर्च मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसके अंदर मसालों में बारह लहसुन की कलियाँ डालनी है, नमक स्वाद अनुसार, 1 टीस्पून नींबू का रस और हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। इन सारी चीज़ों को चला लेंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करना है और इस तरह की स्मूथ चटनी बना लेनी है। चटनी को बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके अंदर 1 टीस्पून तेल ऐड कर देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस चटनी में तेल ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे चटनी का जायका ही बदल जाएगा। तो बस ये तैयार है लाल लहसुन की चटनी। अब देख लेंगे Gud Imli Ki Chutney. तो इसके लिए मैंने वन फोर्थ कप इमली ली है। अगर आप इस इमली को हाथ में ले लोगे तो इस इमली का इतना बड़ा बॉल बन जाएगा। तो इतनी इमली मैंने ले ली है। इस इमली को सबसे पहले वॉश कर लेंगे। इसे एक बाउल में ले लेंगे और इसे वॉश कर लेना है।
वॉश करने के बाद सारा पानी निकाल देना है और इसके अंदर थ्री फोर्थ कप गुड़ ऐड कर देना है। गुड़ को आप छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके मेजर कर सकते हो और वन कप पानी ऐड कर देना है। हाफ कप के मेजर से दो बार मैंने पानी डाला है। इसे मिक्स कर देंगे और इसे कवर करके एक से दो घंटों के लिए भीगने के लिए छोड़ देंगे ताकि इमली अच्छे से भीग जाए और गुड़ अच्छे से पिघल जाए। दो घंटों के बाद ये जो इमली है अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। इमली को हाथों से मैश करके इसका पल्प सेपरेट कर लेना है और उसके बाद इसे एक छलनी से छान लेना है। एक स्पून की हेल्प से इसे अच्छे से निचोड़ लेंगे और जो बाकी बची इमली है उसे दोबारा से उसी बाउल में डाल देना है। इसके अंदर वन फोर्थ कप पानी डालकर इसे वापस से मैश कर लेना है। मैश करके इसे छान लेना है और यही प्रोसेस एक बार फिर रिपीट करेंगे। जो बची इमली है उसे बाउल में लेकर वन फोर्थ कप पानी डालकर मैश कर लेना है। मैश करने के बाद इसे दोबारा छान लेंगे और अब छानने के बाद जो इमली के छिलके बच जाएंगे इसे निकाल देना है। तो बस ये गुड़ इमली का पानी रेडी हो गया है। अब इसके अंदर मसाले डालकर इसे उबाल लेंगे। तो इसे गैस पे चढ़ा देंगे और मसालों में इसके अंदर जीरा पाउडर हाफ टी स्पून, सूखा धनिया पाउडर हाफ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, काला नमक हाफ टी स्पून, चाट मसाला हाफ टी स्पून और नमक हाफ टी स्पून। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस चटनी को अच्छे से उबाल लेना है। जब इसमें एक बड़ा अच्छा उबाल आ जाए तो इस स्टेज पर इस चटनी को आप चख सकते हो। अगर आपको इसमें गुड़ कम लग रहा है तो आप इसमें गुड़ ऐड कर सकते हो। मुझे इसमें गुड़ कम लग रहा है इसलिए मैं इसके अंदर वन फोर्थ कप गुड़ ऐड कर रही हूँ। इसमें से मैंने नियर अबाउट वन टेबलस्पून जितना गुड़ बचा लिया है।
गुड़ डालने के बाद इसे कंटिन्यूस चलाते रहना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो गुड़ नीचे चिपक कर जल सकता है। तो जब तक गुड़ इसमें पिघल जाए तब तक इसे चलाते रहेंगे और उसके बाद इसे स्लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए इसी तरह से उबलने देना है। जो वन टेबलस्पून मैंने गुड़ बचा लिया था वो मैं ऐड नहीं कर रही हूँ। Imli Ki Chutney जब अच्छी गाढ़ी हो जाए इसे तब तक उबालना है। देख सकते हो ये अच्छे से गाढ़ी हो गई है। बस तो ये चटनी हमारी एकदम रेडी है। गैस को बंद कर देंगे। इस चटनी को फ्रीज़र में एयरटाइट कंटेनर के अंदर रखकर तीन महीने के लिए स्टोर किया जा सकता है। और यहाँ पर तीन Tarah Ki Chutney रेडी है। पहली पुदीना और हरे धनिए की ग्रीन चटनी, लहसुन की लाल चटनी और ये है Gud Imli Ki Chutney. इस तरह की चटनी आप बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हो और जब चाहो आप अलग-अलग तरह के चाट बनाकर खा सकते हो। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चाट के लिए तीन Tarah Ki Chutney is ready to serve. Thanks for watching.